आज हम बनाएँगे व्रत स्पेशल recipe Aloo ki Rabdi और बहुत ही अच्छी दो मिनट के अंदर ये recipe तैयार होती है। खाने में किसी भी रबड़ी या मिठाई से कम नहीं है, बहुत ही टेस्टी है। तो एक बार आप इसे बनाएँगे तो बार बार बनाने का मन करेगा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ उबले हुए आलू ले लेते हैं। हमने यहाँ पाँच आलू लिए हैं। इसके बाद में हम इन्हें ग्रेट कर लेते हैं। अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने के बाद में अब हम इन्हें एक प्लेट में रख लेते हैं। इसके बाद में जब सारे के सारे आलू कद्दूकस हो जाएँगे, उसके बाद में अब हम एक पैन लेंगे और पैन में घी ऐड करेंगे। घी की मात्रा हम एक चम्मच लेंगे ताकि हम जब आलू को अच्छे से भूनें तो वह बढ़िया ढंग से अच्छे से सिक जाए। मैंने यहाँ सारे के सारे आलू को इस पैन में डाल दिया है। अब मैं यहाँ बिल्कुल लो फ्लेम पर इन्हें कम से कम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेती हूँ। हमें इन आलू को इस तरह से, आप आलू को फोड़ कर भी ले सकते हैं, लेकिन क्या है कि ग्रेट करने से इसमें जो भी लम्स होंगे वो नहीं होंगे। इसके अलावा अब हम एक दूसरा कढ़ाई ले लेते हैं, इसमें हम एक कप दूध ऐड करेंगे। इसे अच्छे से हम उबलने देंगे। उबलते समय ही अब हम इसमें केसर डाल देंगे। केसर ऑप्शनल है, लेकिन डाल देते हैं तो अच्छा कलर आता है। और बिल्कुल लो फ्लेम पर हम इसे उबलने देंगे। इसे भी हल्का हमें गाढ़ा करना है। कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा, केसर अपना कलर छोड़ देगी, उसके बाद में ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। इसलिए इसे अभी हम उबलने देते हैं। ये देखिए, इसमें लगभग उबाल आने लगा है और केसर ने भी अपना कलर छोड़ दिया है। व्रत में हम नई नई रेसिपियाँ बनाते रहते हैं तो यह recipe बहुत ही जल्दी है और ईजीली बन जाती है। ज़्यादा इसमें तामझाम की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, दूध उबल गया है। इधर हमारे जो आलू हैं, जिन्हें हमने सेकने रखा था, वह भी अच्छे से सिक गए हैं। एकदम से इसने पैन को छोड़ दिया है, हल्के से ब्राउन कलर में हो गए हैं। अब हम इन आलूओं को जो हमने ये दूध उबलने रखा था, इसमें ऐड कर देते हैं। इसे हम इस तरह से शिफ्ट कर देंगे और इसे हल्के हाथों से कंटिन्यूस चलाते रहेंगे। बहुत ही अच्छी और टेस्टी recipe है। आप इसे अगर बनाएँगे तो आपको वास्तव में ये बहुत पसंद आएगी और जल्दी भी बन जाती है, ज़्यादा इसमें देर नहीं लगती है। मात्र दो मिनट के अंदर ये बनकर तैयार हो जाती है और व्रत के लिए ये बहुत ही अच्छी सी recipe है। इस तरह से इसे लगातार चलाते रहेंगे और बहुत ही अच्छी ढंग से ये है इस तरह से जब ये धीरे धीरे गाढ़ी होने लगेगी, तब हम इसमें जो दूसरी सामग्रियाँ हैं उन्हें भी हम एक एक करके इसमें ऐड करते जाएंगे। ये देखिए, ये लगभग अब गाढ़ा होने लगी है और रबड़ी की फॉर्म में आ गई है। अब मैं इसमें चीनी ऐड करूँगी। इस स्टेज पर ही हमें इसमें शुगर डालनी है। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ आधा कप शुगर ली है और इसे अच्छे से घुलने तक हम इसे पकाएंगे। साथ में इसका कलर भी कुछ अच्छा अच्छा सा डार्क येलो कलर में आ गया है और देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है। देखते ही इसका मन आप बनाएंगे तो खाने का करेगा, बहुत ही टेस्टी है। अब आप इसमें इस स्टेज पर डाल रहे हैं तो ड्राई फ्रूट डाल सक डाल सकते हैं। मैं इसमें अभी इलायची पाउडर डालती हूँ। ये देखिए, खुशबू के लिए हमने यहाँ इसमें इलायची पाउडर डाल दिया है और बस अब हमारी Aloo ki Rabdi बनकर तैयार है। एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। अभी देखिए हमारी rabdi बनकर तैयार है। मैं इसे प्लेटिंग कर लेती हूँ। अब हम इसे ड्राई फ्रूट से सजा देते हैं। बहुत ही अच्छी और टेस्टी recipe है। एक बार आप इसे बनाकर ज़रूर देखें और व्रत में ये बहुत ही अच्छी लगेगी आपको एक बार बनाएंगे तो। अगर आपको मेरी recipe पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वो भी एकदम फ्री में, और वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ये देखिए rabdi बनकर तैयार है, बहुत ही अच्छी क्रीमी सी rabdi, और हमने इसमें सिर्फ एक कप दूध से ही इसे तैयार किए है। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।